नमबर एक, अगर घर के मुक्ध द्वारे में काली चीटियां जुन्न में दिखाई दें तो यह सुब माना जाता है नमबर दो, यदि आपके घर में कोई चिडिया आकर घुंसला बना ले तो यह बहुत ही सुब संकेत माना गया है नमबर तीन, ऐसा कहा जाता है कि सुबा उड़ते ही संग की आवाज सुनाई दे और शाम को भी सुनाई दे तो यह महा लक्षमी की आगमन का संकेत माना गया है नमबर चार, यदि आपको सुबा सुबा घर से बाहर निकलते ही कोई जाडू लगाता दिखाई दे तो यह समझ जाईए मा लक्षमी का आगमन हो सकता है नमबर पांच, शास्त्र के अनुसार, यदि सपने में जाडू, उल्लू, घरा, बंजी, हाथी, नेवला दिखाई दे तो यह धन प्राप्ति के संकेत हैं नमबर छे, घर से बाहर जाते समय हरी सबजियां, हरी घास, सफेद कबूतर आदिका देखना भी सुभ होता है वीडियो पसंद आई हो तो एक सबस्क्राइब करना ना भूले